हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि rrb ajmer का एनटीपीसी का जो 2017 के अंदर डीवी हुआ था उसका फाइनल कटऑफ जो है वो कितना पे रहा था। फ्रेंड्स, इससे पहले मैं आपको ये क्लियर कर देना चाहता हूँ कि ये जो आपका कटऑफ है ना फ्रेंड्स, ये 100 पे है। जैसा कि आपको पता है कि आपका सी बी टी टू का पेपर जो होगा वो 120 मार्क्स का होगा। तो मान लीजिए कि आप 120 में से 80% स्कोर करते हैं तो 80% इसका कितना हो जाएगा फ्रेंड्स, आप जान सकते हैं बारह बारह अट्ठे छियानवे मार्क्स हो जाएगा। तो 100 में से आपका 80% कितना होगा, 80 मार्क्स होगा। तो इसी प्रकार से ये जो कटऑफ बनाया गया है फ्रेंड्स वो आपका 120 में से 86 नहीं है, ये 100 में से 86 है। मीन्स देखिए सब में जो है वो पचासी छियासी परसेंट के आसपास कटऑफ रहा है। आप देख लेते हैं कि एक बार कटऑफ एक बार चेक कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स कमर्शियल अप्रेंटिस की बात करें नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे के लिए, जो कि अजमेर जोन का ही है, तो यूआर का 86 पे, ओबीसी का 85 पे, एससी का 81 पे लगा है। वहीं ट्रैफिक अप्रेंटिस की बात कर लें एनडब्ल्यूआर जोन के लिए, यानी नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे के लिए, तो यूआर का 80 पे, ओबीसी का 80 पे, एससी का 76 पे, एसटी का 78 पे और रिटायर्ड सर्विसमैन का 63 पे लगा है। अब फ्रेंड्स गुड्स गार्ड को देख लेते हैं। गुड्स गार्ड के अंदर जो एनडब्ल्यूआर का जोन है नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे के अंदर, तो जनरल का 79 पे, ओबीसी का 79 पे, एससी का 73 और एसटी का बहत्तर पे लगा है। गुड्स गार्ड का देख लेते हैं डब्ल्यूसीआर जोन के लिए, वेस्ट वेस्ट सेंट्रल रेलवे के लिए, तो फ्रेंड्स जनरल का जो है वो 78 पे, ओबीसी का 78 पे, एससी का 73 पे और एसटी का 71 पे लगा है। अब सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट को देखें एनडब्ल्यूआर जोन के लिए, तो जनरल का और ओबीसी का कोई सीट नहीं था और एससी का 80 पे लगा है, एसटी का 79 पे लगा है। फ्रेंड्स देखिए senior clerk cum typist WCR zone के लिए, यानी वेस्ट सेंट्रल रेलवे के लिए, तो जनरल का जो है वो सीट नहीं था, ओबीसी का 85 पे और फ्रेंड्स एससी का भी कोई सीट नहीं था, एसटी का 76 पे लगा है। अब देख लेते हैं एएसएम का असिस्टेंट स्टेशन मास्टर का एनडब्ल्यूआर जोन से, तो जनरल का 75 पे, ओबीसी का 75 पे, एससी का 69 पे, एसटी का 69 पे लगा है। वहीं फ्रेंड्स बात कर लेते हैं assistant station master WCR zone के लिए, तो यूआर का 75 पे, आ, आपका जो ओबीसी है 75 पे, एससी 69 पे और एसटी 69 पे। अब फ्रेंड्स इस बार की कटअप को देख लें। इस बार की कटअप को बात करें तो देखिए पिछला बार की अपेक्षा इस बार तो वैकेंसी डबल है। पिछला बार 18,000 के प्लस वैकेंसी थी और अभी अगर देखें तो 35,000 प्लस वैकेंसी है। लेकिन कटअप की बात करें फ्रेंड्स तो कटअप जो है वो आपका इसके आसपास ही रहने वाला है, क्योंकि यह एक कड़वी सच्चाई है। देखिए उस समय के अनुसार से अभी कंपटीशन काफ़ी बढ़ा हुआ है, तो कटअप जो है वो 80 के आसपास ही रहने वाला है। तो फ्रेंड्स आपको कुछ नहीं करना है, आपको ज़ोर शोर से अपना तैयारी को बनाए रखना है और ईमानदारी पूर्वक तैयारी करना है। फ्रेंड्स ये वीडियो यदि आपको अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और रेलवे से जुड़ी सभी अपडेट को पाने के लिए हमारे वीडियो को आप देखते रहें। धन्यवाद।